द्विगाज समीकरण के अनुप्रयोग हमारे जीवन में अनेक ऐसी परिस्थितियां होती हैं जिन पर आधारित कत्नों को हम वर्ग समीकरण के रूप में लिख कर उनका समाधान ढूनते हैं अब हम ऐसी ही कुछ परिस्थितियों के लिए कत्नों को वर्ग समिकरण के रूप में लिख कर उनको हल करेंगे उधारन चार यदि एक संख्या और उसके व्यूत क्रम का योग दो एक बटा तीस है तो संख्याएं ग्याद कीजिए हल माना की वह संख्या एक्स है तब एक्स का व्यूत क्रम एक बटा एक्स होगा इसी लिए एक्स पहली संख्या धन उसका व्यूत क्रम एक बटा एक्स बराबर प्रश्ण नुसार दो एक बटा तीस है या यहां पर हम एक और एक्स का लगुत्तम एक्स निकालेंगे और उसके बाद एक्स को एक से इसका हर है एक तो हर से भाग करेंगे टो एक्स भागीत एक तो एक्स गुडित एक्स करेंगे तो एक्स की गाद दो धन एक्स को एक्स से भाग करेंगे तो यहां आएंगा एक और एक सोई एक को गुणा करेंगे तो हमें एक प्राप्त होंगा बराबर 30 को दो से गुणा करेंगे तो 60 और 60 धन एक 61 बटा 30 या तिरिया गुणा करने पर 30 उपार आएंगा कोश्टक में हम रिखेंगे एकस की घात 2 धन 1 बराबर 61 एकस या कोश्टक को खुलने पर हमें प्राप्त होंगा 30 एकस की घात 2 धन 30 बराबर 61 एकस या 30 एकस की घात 2 61 एकस का पक्षानतर करेंगे तो रिण 61 एकस धन 30 बराबर 0 अब 30 को 30 से गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा 900 900 का गुणन खंड निकालेंगे उपयोग जोडा बनाएंगे कि उसका योग करने से हमें 61 एकस प्राप्त हो और गुणा करने से तो हमें 900 प्राप्त होंगा ही तो यह हम 30x की घात 2 को ऐसी लिखेंगे और रिन 61x को रिन 36x, रिन 25x के रूप में लिखेंगे अब रिन 36 और रिन 25 का योग रिन 61 हो रहा है और 36 को 25 से गुणा करेंगे तो हमें 900 पराप्त होंगा धन आकरी पाद हमारा तीसरा पाद 30 है तो 30 बराबर 0 लिखे अब हम उभैनिश निकालेंगे 30x की घात 2 रिन 36x में हम 6x को उभैनिश निकाल सकते हैं तो 6 के पादे में 30 आता है 5 तो 5x यहां बचा रिन 6x कहीं हम निकाल चुके है तो यहां बचेंगा 6 कुष्टक बन रिन 25x धन 30 में हम रिन 5 को उभैनिश निकालेंगे तो 25 जो है 5 के पाड़े में 5 पंचे होता है तो 5 x बचेंगा और क्यूंकि हमने रिण का भी चिन भी बिभाएरीश निकाले है और हम जानतें कि धन जो होता है वो रिण-गुणित-रिण होता है क्यूंकि रिण निकाल चुके है तो यहां बचेंगा रिण और 5 ये पाड़े में 30 होता है 5 गुणा 6 तो यह 6 हो गया कुष्टक बन बराबर 0 या अब दो पद में हम उभेनिश निकालेंगे 5x रिण 6 और दूसरे कुष्टक में हम लिखेंगे 6x रिण 5 बराबर 0 या 5x रिण 6 बराबर 0 होगा या 6x रिण 5 बराबर 0 या हम x का मान निकालेंगे रिण 6 का पक्षांतर करेंगे तो ये धन 6 बटा 5 या x बराबर हमें प्राप्त होंगा रिड पांच का पक्षांतर करेंगे तो 5 और 6 को हम बटा में लेंगे तो इस तरह से हमने देखा आता हाँ वे संख्याए वे संख्याए एक्स बराबर 6 बटा 5 तथा एक्स बराबर 5 बटा 6 होंगी इस तरह से हमने संख्याए जो निकाली है वो 6 बटा 5 तथा एक्स बराबर 5 बटा 6 दो संख्या हमने प्राप्त की या इस उधारण का हल होगा प्राबर 5 बटा 5 बटा 6 बटा 6 5 बटा